हाय एवरीवन, इस वीकेंड हमने डिसाइड किया Mussoorie घूम के आने का, क्योंकि Mussoorie दिल्ली से ज़्यादा दूर नहीं है तो हम लोग उसको वीकेंड पे कवर कर सकते हैं, सैटरडे जाके संडे वापस आ सकते हैं। तो इसलिए हमने सोचा कि इस वीकेंड पे Mussoorie चले जाते हैं। और रास्ते में आपको इतने सारे Maggi के और उसके चाय के स्टॉल दिखेंगे कि आपको एक बार तो मन कर ही जाएगा Maggi खाने का। तो हमें भी कर गया और हम लोग एक स्टॉल पे रुके, हमने वहाँ पे Maggi वगैरह खाई जो कि काफ़ी अच्छी थी, क्योंकि रास्ते में Maggi खाना बहुत ही सही लगता है। और रास्ता भी हमने दिल्ली से शुरू किया और मसू देहरादून तक का रास्ता तो बहुत ही काफ़ी सही बना हुआ है, मतलब बहुत एकदम आपको इससे व्यूज़ एंजॉय करने को मिलेगा। देहरादून से Mussoorie में तो आपको इतने Mountains दिखेंगे, इतने थोड़े टर्न्स हैं बट लेकिन काफ़ी सही है। Mussoorie पहुंच के हमने mall road में हमारा होटल था तो हमने वहाँ Check-in किया और हमारे होटल का व्यू बहुत सही बना हुआ, बहुत सही था, मतलब विंडो से आपको पूरी वैली दिखेगी। तो होटल का नाम मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप जा सकते हैं, मतलब मैं रेकमेंड करती हूँ। और उसके बाद हम लोग ने थोड़ा रेस्ट करके फिर हम लोग खाने के लिए गए। होटल के थोड़ी दूर पे वहाँ पे रेस्टोरेंट था तो हमने वहाँ पे खाना खाया। खाना काफ़ी अच्छा था पर थोड़ा एक्सपेंसिव था, तो आप चाहे तो मैं उसका नाम भी नीचे दे सकती हूँ। और उसके बाद हम लोग ने सोचा कि mall road घूम के आते हैं। Mall road की हालत इस टाइम 2023 में बिल्कुल सही नहीं है, वहाँ पे बहुत कंस्ट्रक्शन हो रही है, बहुत धूल मिट्टी उड़ रही है और हम लोग को पार्किंग भी नहीं मिली अपने होटल में, क्योंकि हमारा होटल पूरा मेन mall road पे था। पर लेकिन आप थोड़ा दूरी आगे चलेंगे तो फिर आपको थोड़ा शॉपिंग स्ट्रीट्स और एक्टिविटीज़ करने को मिलेंगी। जैसे मैंने shooting ट्राई की, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और वहाँ पे आपको काफ़ी कैफ़ेज़ भी दिखेंगे, जो कि जिसमें तो आपको एक डोमिनोज़ भी दिखेगा, अगर आप डोमिनोज़ के फ़ैन हो तो आप खा सकते हैं। उसके बाद हम लोग थोड़ा आगे गए तो हमें शॉपिंग स्ट्रीट दिखी जहाँ से काफ़ी लोग शॉपिंग कर रहे थे। मैंने शॉपिंग नहीं की, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, बट लेकिन काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था वहाँ पे। रात में थोड़ा लाइट्स वाइट्स जल जाती हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। और थोड़े सोवेनियर्स अगर आप चाहें तो आप वो भी ख़रीद सकते हैं, जैसे कि मैग्नेट्स, और मैं मैग्नेट लेके आई हूँ अपने फ्रिज के लिए, तो आप लोग चाहें तो आप वो भी ले सकते हैं। और आपको थोड़े अगर कोरियन ब्रांड्स पसंद है, कोरियन प्रोडक्ट्स पसंद है तो वो भी ले सकते हैं। उसके बाद हम लोग वापस होटल आए, हमने रेस्ट किया और सुबह मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग हम लोग निकले George Everest trek के लिए, जो कि आ, कुछ mall road से 10-15 मिनट की दूरी पे है। और हमने हम पूरा रिसर्च करके गए थे Mussoorie के बारे में, तो हमें जॉर्ज एवरेस्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि आप Trek हमेशा मैक्लोडगंज या फिर ऐसी जगह पे देखते हैं, लेकिन Mussoorie में तो हमें Trek करने का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा लगा। हम लोग गए वहाँ पे, रास्ता काफ़ी अच्छा बना हुआ था, जो कि रेस्टिंग पॉइंट तक का रास्ता तो बहुत ही स्ट्रेट था, जिसको आप गाड़ी से या बाइक से भी कवर कर सकते हैं। रास्ते में आपको साइड में इतने ज़्यादा ट्रीज़ और Mountains और ये सब इतना देखने को मिलेगा कि आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। मतलब आप वॉक करके, हम तो वॉक करके गए थे तो हम लोग को करीबन दस मिनट लगे रेस्टिंग पॉइंट तक जाने में। जा वहाँ तक आपको रास्ते में आपको कुछ कैफ़ेज़ भी मिलेंगे जहाँ पे आप कुछ खाने का ले सकते हैं। कुछ आगे चल के हम लोग को वहाँ पे एक रेस्टिंग पॉइंट पे जब हम पहुँचे तो वहाँ पे बहुत सही व्यू था। एकदम वहाँ पे आपको Air safari का वो हेलीपैड दिखेगा, आपको बहुत सारे स्टॉल्स दिखेंगे जहाँ पे आप Maggi और पराठा और ये सब कुछ ट्राई कर सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत अच्छा एकदम हवा वगैरह चल रही तो मुझे बहुत मज़ा आया, आप लोग को बहुत मज़ा आएगा। हम लोग ने वहाँ पे राजमा चावल, Maggi, चाय और पराठा ट्राई किया जो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा और एकदम राजमा चावल तो बहुत सही लग रहे थे। वहीं रेस्टिंग पॉइंट पे ही आपको हेलीपैड भी बना हुआ है जहाँ पे वो लोग Air safari भी कराते हैं, जो आप सेवन मिनट्स की होती है। आप सेवन मिनट्स के लिए हेलीकॉप्टर में जाइए, आपको पूरा वैली घुमाएंगे और वापस हेलीपैड पे लेके आएंगे। प्राइस कुछ सिक्स थाउजेंड पर पर्सन था, बट हो सकता है वो वीकेंड की वजह से हो, बट वीकडे पे चार्जेस कुछ कम हो सकते हैं क्योंकि वीकेंड पे क्राउड बहुत ज़्यादा होता है तो चार्जेस हर चीज़ के बढ़ाए दिए जाते हैं। उसके बाद हमने अपना Trek शुरू किया। Trek कुछ वहाँ से तकरीबन 900 मीटर की दूरी पे था पीक तक पहुँचने में, और रास्ता थोड़ा थोड़ी दूरी तक तो बिल्कुल स्ट्रेट रास्ता बना हुआ था। उसके बाद लेकिन सीढ़ियाँ शुरू हो जाते हैं। अगर आपको हाइट से डर लगता है तो आप थोड़ा सा केयरफुल रह के जा सकते हैं, because थोड़ा सा साइड में कुछ रेलिंग वगैरह नहीं बनी हुई है। ऊपर थोड़ा और ऊपर जाएंगे तो वहाँ से थोड़ा नीचे पूरी वैली दिखती है, तो अगर किसी को हाइट से डर है तो उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम है। लेकिन Trek बिलीव मी, जब आप पीक पे पहुंच जाएंगे तो आपको बहुत ही सही एक्सपीरियंस होगा। आपको पूरा Mussoorie, पूरा आपको देहरादून एक साथ ऐसे दिखेगा और टेम्परेचर बहुत सही है, वहाँ का वेदर बहुत सही होगा क्योंकि अगर आप दिल्ली से जा रहे हैं, दिल्ली में इस टाइम इतनी गर्मी है और वहाँ पे तो आपको बहुत सही एक्सपीरियंस लगेगा। उसके बाद हम लोग गए भट्टा waterfall, जो कि Mussoorie से दिल्ली के रास्ते में ही था, तो हमने सोचा कि हम लोग ये भी कवर कर सकते हैं। तो भट्टा waterfall जाने के लिए हमने Cable car यूज़ की। Cable car की टिकट कुछ ढाई सौ रुपये पर पर्सन थी, जिसमें आपको नीचे तक लेके भी जाना, लेके जाएंगे और वापस ऊपर भी लेके आएंगे पार्किंग तक। लेकिन अगर आप Cable car नहीं यूज़ करना चाहते तो आप गाड़ी से भी पा-, नीचे पार्किंग तक जा सकते हैं, जो कुछ एक से डेढ़ किलोमीटर दूरी पे है। Bhatta waterfall to be honest मुझे आ, मतलब waterfall देखने में देखने का काफ़ी मन था, बट लेकिन मेरा एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं है। मुझे थोड़ा ओवर रेटेड लगा because it पूरा आर्टिफिशियल सेटअप है, आपको कुछ ऐसा नेचुरल फील नहीं आएगी। वहाँ पे आपको Maggi पॉइंट्स बना रखे हैं जहाँ पे आप लोग, जहाँ पे आप पानी में पैर रख के आप Maggi इंजॉय कर सकते हैं, तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। But overall Bhatta waterfall I would not recommend. Bhatta waterfall के बाद कुछ चार बजे के अराउंड हम लोग वहाँ से Mussoorie से निकले दिल्ली के लिए और हम लोग यहाँ पर बारह बजे के करीब दिल्ली पहुँच गए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और यूज़फुल लगी हो तो please like, share and subscribe. और ऐसी वीडियोस मैं बहुत सारी पोस्ट करती रहूँगी, तो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड।